Hello friend, welcome to my channel the technical intro. Please subscribe my channel and click on the bell icon as soon as possible for more and get notification. तो चलिए दोस्तों, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें इस तरह वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। मैं हूं Rajkumar. आज हम दिखाएंगे जीटी इंक टैंक प्रिंटर में कभी-कभी हेड एरर शो करते हैं और प्रिंट में प्रिंट नहीं होता है। तो इस तरह प्रॉब्लम आप फेस करिए प्रिंटर में, तो चिंता मत कीजिए, सिर्फ देखते रहिए ये यूनिक वीडियो। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप देखिए। पहले ये जो स्क्रू है, ये चारों स्क्रू हम इसमें निकाल देंगे और वीडियो स्किप करके मत देखिए, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए ये जो स्कैनर पार्ट है, पहले ये जो स्कैनर पार्ट है इसको हम अलग कर देंगे और ये जो स्क्रू है इस तरह खोल देंगे हम। तो ये बहुत इजी है, जस्ट चारों स्क्रू से जुड़े रहते। और खोलते वक्त थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि अंदर दो केबल जुड़े रहते हैं, एक स्कैनर केबल और एक फीडर जो है वो डिस्प्ले का फीडर है। तो खोलते वक्त थोड़ा बी केयरफुल, नहीं तो वो केबल टूट सकते। ये देखिए, ये जो लॉजिक बोर्ड है इस बोर्ड से वो बोर्ड कनेक्टेड रहते केबल। ये देखिए एक कैरेज है, ये मूव करते। और इसमें जो देख पा रहे जो हेड है ये बीच में आकर रुक जाती है और ये ब्लैक कार्टेज मतलब ब्लैक हेड है। तो आप देख पा रहे थे पहले कि इसमें काला हेड के ऊपर एरर शो कर रहे थे, एक डॉट करके ब्लिंग हो रहा था। और अगर इस तरह का प्रॉब्लम आप फेस कर रही है, आपका प्रिंटर में इस तरह का आई एरर शो कर रही है, ई थ्री एरर शो कर रही है, तो प्रिंट नहीं होगा, मतलब प्रिंट रेडी नहीं होगा, not for ready to print. तो तब जाके क्या करना होगा दोस्तों, देखिए ये जो पॉइंट है इसमें हेड कनेक्टेड होते, तो इस पॉइंट को आप लोगों को गीले कपड़े के साथ और वो कॉटन के कपड़े होना चाहिए ज़रूर, तो इसको थोड़ा सफाई करना है गीले कपड़े के साथ। पहले आप सूखे कपड़े थोड़ा गीला कर लीजिए और ध्यान रखिए कि इसमें कोई वाटर इसमें ना रहे, पानी ना रहे, उसको ध्यान पर रखना होगा। और इस हेड पे देखिए जो इधर पॉइंट है इस पॉइंट को भी हम थोड़ा क्लीन कर देंगे, ठीक से सफाई कर देंगे हम, क्योंकि इधर कोई इंक ना रहे या कोई मॉइस्चर इसमें ना रहे, क्योंकि अगर इसमें मॉइस्चर रह गए तो दिक्कत हो सकती है कनेक्टिविटी का। इसलिए इधर हम बहुत ध्यान से क्लीन करते हैं। और ये जो देखिए, इसको इनकोडर स्ट्रिप कहते हैं और ये जो स्ट्रिप है, स्ट्रिप को हम निकाल देंगे। क्यों निकाल देंगे? क्योंकि दोस्तों ये जो स्ट्रिप है, स्ट्रिप का काम क्या है कि ये जो हेड है मूव करते हैं तो मूव करते वक्त कहाँ मूव करना है, कहाँ रुकना है, कहाँ इसको जाना है, ये पूरा कंट्रोल करते हैं इस स्ट्रिप के वजह से। तो इसीलिए इस स्ट्रिप को पहले हम निकाल देंगे और ये जो स्कैनर सॉरी सेंसर जो है, इस सेंसर को हम क्लीन कर देंगे। अगर आपको प्रिंटर में E three error message show कर रही है तो ये जो सेंसर है, इस सेंसर बहुत महंग <clears throat> मायने रखते हैं और इस सेंसर को हम वही गीले कपड़े के साथ या आप कॉटन के कपड़े यूज़ कर रही है या टिश्यू पेपर आप यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा हो। तो हम इधर गीले कपड़े यूज़ कर रहे हैं और बार बार हम बोल रहे हैं ये जो कपड़े इधर यूज़ होगा वो साफ़ सफाई होना चाहिए और कॉटन के कपड़े होना चाहिए। तो हम कैसे इसको क्लीन करेंगे, ये देखिए इस तरह हम इसके अंदर इसको इस तरह का हम क्लीन कर देंगे। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है, लेकिन हर कोई जानता नहीं है। तो देखिए इस तरह हम इसको क्लीन कर दिया। अब ध्यान पर रखिए कि इसमें अंदर कोई डस्ट वगैरह ना रहे, तो जितना अच्छा क्लीन होगा उतना अच्छा है। और गीले कपड़े के साथ कर रही है तो उसमें ध्यान पर रखिए कोई पानी वगैरह या कुछ भी उसमें अंदर फंस ना जाए। अगर अंदर रह गए तो दिक्कत हो सकते हैं, इसलिए बी केयरफुल। फिर जाके हम क्या करेंगे, ये जो स्ट्रिप है, इस, इनकोडर स्ट्रिप को दोबारा हम इसको असेंबल कर देंगे। और असेंबल करते वक्त आपको ध्यान पर रखना होगा कि उधर एक एरो साइन रहता है, उसको जैसे था वैसे ही उसको रखना पड़ेगा। फिर हम क्या करेंगे, ये जो हेड है, इस हेड दोनों हेड को अपने अपने जगह हम इसको असेंबल कर देंगे। फिर जाके इसका जो ऊपर देखिए पुश करने से ये लॉक हो जाते हैं और इस इंक आ जाते हैं। तो दोस्तों हमें पिछले वीडियो में कहा था कि G T five eight one zero two zero इस तरह का प्रिंटर में पंप पर दे के वो इंक आना पड़ता है, लेकिन इसमें ये जो प्रिंटर हम आज दिखा रहे हैं ये जी टी 319 प्रिंटर है, जिसमें एक नया टेक्नोलॉजी है, जो इधर एक छोटा सा पंप कंपनी ने लगा दिया, फिट कर दिया। तो बार बार इस स्प्रिंग को हम push and pull, push pull, push करते रहेंगे, छोड़ देते हैं, पुश करते छोड़ते हैं, पुश करते छोड़ते हैं। तो इंक क्या होता है, इंडिविजुअली एक एक इंक हम ब्लैक में दिखा रहे हैं। तो इसमें देखिए हम उंगली से बार बार पुश कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, पुश कर रहे छोड़ रहे हैं। उसमें मतलब क्या हो रहा है कि इंक जो है टैंक से लेके हेड तक, हेड के तक जो इंक है उसमें आ जाता है। तो इसी तरह आप लोग भी ये जो इंक अगर इस तरह का छोड़ देते हैं या छोड़ दिया आप प्रिंटर में, तो पहले इसको हेड तक लेके आइए और छोड़ दीजिए, फिर इसको लॉक कर दीजिए। फिर खुद ब खुद जितना बाकी जितना रहेगा दो तीन परसेंट, तो वो अपने आप खुद इन फ्लैश करके आ जाएगा हेड तक। तो दोस्तों अब क्या करेंगे हम, ये जो देख पा रहे हैं लॉजिक बोर्ड है, इस लॉजिक बोर्ड में हम क्या करेंगे, पहले स्कैनर जो फीडर है, स्कैनर फीडर को हम इसमें असेंबल कर देते हैं, मतलब कनेक्ट कर देते हैं। और नेक्स्ट जो है ये डिस्प्ले का फीडर है, मतलब जिसमें हम देखते हैं एरर मैसेज शो करते हैं, वही डिस्प्ले का ये फीडर है, तो ये भी हम कनेक्ट कर देंगे। फिर हम चेक करेंगे कि ये सही हुआ कि नहीं, तो एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो इसलिए हम पावर देते हैं। देखिए अभी कोई एरर नहीं दे रहा है फ़िलहाल। तो हम क्या करेंगे, इसको एक कॉन्फ़िगरेशन पेज इसको निकालेंगे। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो पेज साइन जो बटन है और जो कैंसिल बटन है, इसको एक साथ, दोनों बटन को एक साथ 10 से 12 सेकंड तक होल्ड करके रखना है। तो अपना खुद तो खुद एक पेज अंदर चले जाएगा और प्रिंटर का कॉन्फ़िगरेशन पेज निकलेगा, उसमें आ जाएगा कितना पेजेस है, कितना पेजेस कलर है, ब्लैक है, टोटल कितना पेजेस है, एवरीथिंग उसमें आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह देखिए आपको एक पेज सेटिंग्स का मिलेगा प्रिंटर स्टेटस रिपोर्ट करके। तो इसमें आप सब कुछ देख सकते हैं। देखिए इसमें टोटल पेजेस है टू सिक्स फोर सेवन ऐसा करके। तो दोस्तों ये देखिए अभी तक इस प्रिंटर में जो एरर आ रहा था पहले ई थ्री करके, बाद में जीरो के अंदर एक उल्टा आई करके बार बार ब्लिंक हो रहा था, और जो कलर एंड ब्लैक जो है आइकॉन दिखा रहा है डिस्प्ले का साइड में, उसमें डॉट करके कलर के ऊपर एक डॉट आ रहा था और प्रिंटर रेडी नहीं हो रहा था। अगर इस तरह के रेडी नहीं हो रहा है, एरर दे रहा है, तो चिंता मत कीजिए, इस तरह कीजिए।
ठीक हो जाएगा। अगर आपका हेड ख़राब हो चुका है दोस्तों, अगर आपका हेड से इंक निकल रहा है, टपक रहा है इंक, तो दोस्तों तब जाके आपको हेड को चेंज करना पड़ेगा। और एक बात आपको बता दूं कि फ़िलहाल आप लोग जानते होंगे कि अभी तक G T five eight one zero, five eight two zero इस तरह का प्रिंटर में हेड एक ही साथ पेयर मतलब ब्लैक एंड कलर दोनों ही चेंज करना पड़ता था। लेकिन अभी टेक्नोलॉजी थोड़ा चेंज हो गया, थोड़ा अलग हो गया, अपग्रेड हो गया। इसमें बोला जा रहा है कि जो हेड आपको ख़राब होगा, मान लीजिए आप मार्केट से या कोई भी HP service centre HP से मंगाते हैं, पेयर में मिलेगा आपको, एक सेट मिलेगा, एक कलर और एक ब्लैक का। तो उसमें जो है आपका ख़राब होगा सिर्फ वही आप इसमें लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। ये एक बहुत कॉन्फिडेंशियल न्यूज़ है, आप लोगों को शायद पता नहीं है, इसलिए मैंने आप लोगों को इस वीडियो के ज़रिए हम शेयर किया है। तो दोस्तों देखिए, ये हम कलर एक प्रिंट ले रहे हैं, मतलब कॉपी कर रहे हैं। तो देखिए इस जो कॉपी बाहर निकल रहा है और एक्चुअल जो ओरिजिनल कॉपी था वो भी हम साइड में रखेंगे। एक फ़ोटो पेपर और एक नॉर्मल पेपर है, इसलिए थोड़ा ग्लॉसी पेपर में और एक नॉर्मल पेपर में थोड़ा दिक्कत हो रहा है इसलिए। बाकी देखिए जो प्रिंटर है उसमें अभी तक एरर नहीं आया और इस तरह आप अपना प्रिंटर खुद रिपेयर कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह आपको प्रिंटर सही हो जाएगा। तो इसलिए अगर मेरे वीडियो आपको काम में आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज इतना ही, जय हिंद, नमस्कार।